सभी मित्रों को नमस्कार। सभी मित्र बंधु कुशल मंगल होंगे और अपने अध्याय में व्यस्त होंगे। जैसा कि आप सभी जानते हो, हम आपके लिए एक नए अध्याय के साथ प्रस्तुत होते हैं और आज हम सामान्य हिंदी के 50 प्रश्न लाए हैं जो सभी परीक्षाओं में महत्वपूर्ण हैं और इसमें से आपको 30 प्रश्नों के उत्तर देने हैं। तो जो भी 30 प्रश्नों के उत्तर दे वो कमेंट बॉक्स में हमको भेज सकता है, अपने विचार व्यक्त कर सकता है कमेंट के द्वारा। तो आइए शुरू करते हैं अपने पहले प्रश्न को। हमारा पहला प्रश्न है, निम्नलिखित में से अयोगवाह है। निम्नलिखित में से अयोगवाह है, तो इसका सही उत्तर है विसर्ग। विसर्ग क्या होता है? अयोगवाह होता है। अगला प्रश्न देखेंगे, किस क्रमांक में ई स्वर का सही उच्चारण स्थान है? तो इसका सही उत्तर होगा तालु, ई। तो इसका सही उत्तर है तालु। अगला प्रश्न है, व्यंजन वर्गीकरण की दृष्टि से ल व्यंजन किस वर्ण भेद में रखा जाएगा? तो इसका सही उत्तर होगा वत्स्य। तो अगला प्रश्न है, क्षय वर्ण किसके योग से बना है? क्षय वर्ण किसके योग से बना है? तो इसका सही उत्तर होगा क और श। ठीक है, क और श। अगला प्रश्न है पांचवा, निम्नलिखित में से कौन सा वर्ण उच्चारण की दृष्टि से दंत्य नहीं है? तो इसका सही उत्तर होगा ट। ट जो है वो वर्ण उच्चारण की दृष्टि से दंत्य नहीं है। अगला प्रश्न है नंबर छः, हिंदी शब्दकोश में श्रय का क्रम किस वर्ण के बाद आता है? तो इसका सही उत्तर है क। अगला प्रश्न देखेंगे, यदि नीचे का होठ पूरी तरह काट दिया जाए तो किस ध्वनि के उच्चारण में कठिनाई होगी? तो इसका सही उत्तर है ब। ब बोलने पर दोनों होठ जो है हमारे मिलते हैं। चलिए अगला प्रश्न है, किस क्रमांक में अघोष व्यंजन है? किस क्रमांक में अयोग व्यंजन है, अघोष व्यंजन है? तो इसका सही उत्तर है श और स। अगला प्रश्न देखेंगे, किस व्यंजन के उच्चारण में जिह्वा तालु से नहीं टकराती है? किस व्यंजन के उच्चारण में जिह्वा तालु से नहीं टकराती है? तो इसका सही उत्तर है घ।
अगला प्रश्न देखेंगे। अगला प्रश्न है, किस क्रमांक में अंत्यस्थ व्यंजन है? अंत्यस्थ व्यंजन है तो इसका सही उत्तर होगा य और व। अगला प्रश्न देखेंगे, नए व्यंजन का उच्चारण स्थान है। नए व्यंजन का उच्चारण स्थान है तो इसका सही उत्तर होगा वत्स्य और नासिका। अगला प्रश्न है, वर्णमाला में कुल कितने, कुल वर्ण है? वर्णमाला में कुल कितने वर्ण है? तो इसका सही उत्तर है दोस्तों सी, वामन। वामन जो है वर्णमाला में कुल वर्ण है। अगला प्रश्न देखेंगे, इनमें से कौन वृत्तमुखी स्वर है? वृत्तमुखी स्वर है, स्वर। तो इसका सही उत्तर होगा वृत्तमुखी स्वर किसमें है? तो वह आ। आ जो है वृत्त, वृत्तमुखी स्वर में गिना जाता है। अगला प्रश्न है, किस क्रम किस क्रम में पश्च स्वर है? तो इसका सही उत्तर है उ। उ में पश्च स्वर है। अगला प्रश्न है, श्रय, त्रय और ज्ञ ये क्या है? मूल स्वर है, अनुस्वार है, संयुक्त स्वर है या संयुक्त व्यंजन है? तो इसका सही उत्तर होगा दोस्तों संयुक्त व्यंजन। ये तीनों क्या हैं? संयुक्त व्यंजन है। अगला प्रश्न है, किस क्रम में स्पर्श संघर्षी व्यंजन है? किस क्रम में स्पर्श संघर्षी व्यंजन है? तो इसका सही उत्तर होगा छह। अगला प्रश्न देखेंगे और अगला प्रश्न है, किस क्रम में पार्श्विक व्यंजन है? किस क्रम में पार्श्विक व्यंजन है? तो इसका सही उत्तर होगा ल। ल क्या है? पार्श्विक व्यंजन है। अगला प्रश्न देखेंगे, किस क्रम में तालव्य व्यंजन नहीं है? किस क्रम में तालव्य व्यंजन नहीं है? तो इसका सही उत्तर होगा घ। अगला प्रश्न देखेंगे, जिन स्वरों के उच्चारण में मुंह सबसे कम खुलता है उसे कहते हैं, तो क्या कहते हैं उसे?
संवृत स्वर। संवृत स्वर, इसमें मुंह कम खुलता है। अगला प्रश्न है, नए व्यंजन का उच्चारण स्थान है। तो इसका उत्तर है वत्स और नासिका। अगला प्रश्न है, पुरोधा शब्द में संधि है। पुरोधा शब्द में संधि है। तो इसका सही उत्तर होगा विसर्ग। अगला प्रश्न देखेंगे, इनमें से कौन सा शब्द संधि का उदाहरण नहीं है? तो इसका सही उत्तर है सामाजिक। सामाजिक क्या है? संधि का उदाहरण नहीं है और तीनों ये संधि के उदाहरण है। अगला प्रश्न है, किस समूह में यण संधि सहित शब्द है? तो इसका सही उत्तर होगा पितृनुमति यद्यपि षडानन। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन से शब्द में विसर्ग संधि नहीं है? तो इसका सही उत्तर है मनोनुकूल। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द व्यंजन संधि का है? यानी कौन सा शब्द व्यंजन संधि का है? तो इसका सही उत्तर होगा उच्छ्वास। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से सही संधि युक्त शब्द कौन सा है? निम्नलिखित में से सही संधि युक्त शब्द कौन सा है? तो इसका उत्तर है लघु जमा उत्तर, यानी लघुत्तर। अगला प्रश्न है, इनमें से सही संधि विच्छेद का उदाहरण है। तो इसका सही उत्तर होगा महर्षि जमा वो महर्षि बराबर महाजमा ऋषि। अगला प्रश्न है, उपयुक्त शब्द का सही संधि विच्छेद होगा। तो इसका उत्तर है दोस्तों उपरी जमा युक्त, यानी उपयुक्त। अगला प्रश्न है, इनमें से किस शब्द में गलत संधि विच्छेद हुआ है? तो इसमें गलत छांटना है आपको, तो कौन सा है गलत? षडानन जमा षड जमा आनंद, तो यह बी बिंदु गलत है। अगला प्रश्न है नंबर प्रश्न नंबर तीस, किस समूह में सभी शब्द संधि युक्त हैं? तो इसका सही उत्तर होगा मनोज नरेश देवऋषि।
अगला प्रश्न है, किस शब्द में सही संधि नियम का पालन नहीं हुआ है? किस शब्द में सही संधि नियम पालन नहीं हुआ है? तो इसका उत्तर है दोस्तों प्रदीप, सॉरी दोस्तों प्रतीप, प्रतीप, सी बिंदु ठीक है। अगला प्रश्न है, संधि का सही प्रयोग किस शब्द में हुआ है? संधि का सही प्रयोग किस शब्द में हुआ है? तो इसका सही उत्तर है निरोग। निरोग में क्या है? सही संधि का प्रयोग हुआ है। अगला प्रश्न है, किस शब्द में संधि संधि नहीं है? किस शब्द में संधि नहीं है? तो इसका सही उत्तर है दोस्तों काजल, डी बिंदु ठीक है। चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। अगला प्रश्न है, किस क्रमांक में सही संधि का उदाहरण नहीं है? किस क्रमांक में सही संधि का उदाहरण नहीं है? तो इसका सही उत्तर है मन जमा प्रसाद, यानी मनोप्रसाद। अगला प्रश्न देखेंगे, अभ्यर्थी का संधि विच्छेद होगा। तो आपको अभ्यर्थी का संधि विच्छेद करना है, तो इसका उत्तर होगा अभिजमा अर्थी, अभिजमा अर्थी यानी अभ्यर्थी। अगला प्रश्न है, किस क्रमांक संरचना में शब्दगत संरचना में संधि नियम का अपवाद है? तो इसका सही उत्तर है अक्ष अक्षरोहिणी, सी बिंदु बिल्कुल ठीक है। अगला प्रश्न देखेंगे, घुड़दौड़ का सही संधि विच्छेद है। घुड़दौड़ का सही संधि विच्छेद है, तो इसका सही उत्तर होगा घोड़ा जमा दौड़। अग, अगला प्रश्न है हमारा, पावक में कौन सी संधि है? पावक में कौन सी संधि है? तो इसका सही उत्तर है अयादि संधि। पावक में अयादि संधि होती है। अगला प्रश्न है, विपजाल में कौन सी संधि है? तो इसका सही उत्तर है व्यंजन संधि। विपजाल में व्यंजन संधि है। अगला प्रश्न है, प्रत्युपकार में प्रत्यु प्रत्युपकार में कौन सी संधि है? प्रत्युपकार में कौन सी संधि है? तो इसका सही उत्तर होगा यण संधि। अगला प्रश्न देखेंगे। अगला प्रश्न है, नयन में कौन सी संधि है? नयन में कौन सी संधि है? जल्दी से अपना उत्तर दें।
तो इसका सही उत्तर है दोस्तों, इसका सही उत्तर है अयादि संधि। नयन में अयादि संधि है। अगला प्रश्न है, धनुष्टकार में कौन सी संधि है? धनुष्टकार में कौन सी संधि है? तो इसका सही उत्तर होगा विसर्ग संधि। धनुष्कार में विसर्ग संधि है। अगला प्रश्न है, परस्पर में कौन सी संधि है? परस्पर में कौन सी संधि है? तो इसका जो सही उत्तर है वह है विसर्ग संधि। डी ऑप्शन बिल्कुल ठीक है। तो परस्पर में कौन सी संधि है? विसर्ग संधि। अगला प्रश्न है, दीर्घदर्शक में कौन सी संधि है? दिग्दर्शन में, सॉरी, दिग्दर्शक में कौन सी संधि है? तो व्यंजन संधि है। दीर्घदर्शक में व्यंजन संधि है। अगला प्रश्न है, यद्यपि में कौन सी संधि है? यद्यपि में कौन सी संधि है? तो इसका सही उत्तर है यण संधि। यद्यपि में कौन सी संधि है? यण संधि। अगला प्रश्न है, ग्रीष्म में कौन सी संधि है? ग्रीष्म में कौन सी संधि है? तो इसका सही उत्तर है वो है दीर्घ संधि। ग्रीष्म में दीर्घ संधि है। अगला प्रश्न है, भानुदय में कौन सी संधि है? भानुदय में कौन सी संधि है? तो इसका सही उत्तर है दोस्तों दीर्घ संधि। भानुदय में दीर्घ संधि है। अगला प्रश्न है, बहिरंग में बहिरंग में कौन सी संधि है? बहिरंग में कौन सी संधि है? तो इसका सही उत्तर है विसर्ग संधि। बहिरंग में विसर्ग संधि है। अगला प्रश्न है, अनुष्ठान का संधि विच्छेद होगा। अनुष्ठान का संधि विच्छेद होगा। तो इसका सही उत्तर है दोस्तों अनुजमा स्थान। अनुजमा स्थान। चलिए लास्ट प्रश्न है हमारा, किस क्रम में गुण संधि नहीं है? किस क्रम में गुण संधि नहीं है? तो इसका सही उत्तर होगा दोस्तों भूधर्व। भूधर्व इसका सही उत्तर है। तो मैं आशा करता हूँ कि आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी होगी। तो आज के लिए इतना ही दोस्तों, फिर मिलेंगे अगले अध्याय में कुछ नए विषय के साथ। तो तब तक के लिए दोस्तों नमस्कार, धन्यवाद हमारे वीडियो देखने के लिए। और हमारे हिंदी साहित्य चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और शेयर करें दोस्तों।
और हमारे चैनल पर कई प्रकार की वीडियो बनाई गई हैं, जिसमें भारतीय संविधान, जनरल नॉलेज के जो आपको प्रश्न मिलेंगे। ठीक है दोस्तों, फिर मिलेंगे अगले अध्याय में, तब तक के लिए नमस्कार दोस्तों।